प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आज हम पढ़ेंगे हमारी हिंदी की पुस्तक सारंगी का पाठ नंबर नौ और हमारी इकाई है तीन। इकाई का नाम है हमारा खान पान। तो इसमें हम हमारे खाने पीने की चीज़ों के बारे में बात करेंगे। हमारे पाठ का नाम है आलू की सड़क। तो ये एक बहुत ही प्यारी सी कहानी है आलू के बारे में। चलिए इसको पढ़ते हैं। एक भालू था, उसे नानी के घर दूर जाना था। भालू को कहाँ जाना था? नानी के घर दूर जाना था। रास्ते में खाने के लिए भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिए। रास्ते में खाने के लिए भालू ने क्या रखा? बोरा भरकर आलू। चित्र में देखिए, भालू आलू भरकर जा रहा है, पर बोरे में तो छेद था। छेद मतलब खाली जगह। भालू आगे बढ़ता जाता, धप धप धप, बोरे से आलू टपकते जाते, टप टप टप। तो भालू कैसे बढ़ता था? धप धप धप। और आलू कैसे टपक रहे थे? टप टप टप। रास्ते में पीपल के पेड़ पर एक बंदर बैठा था। बंदर कहाँ बैठा था? पीपल के पेड़ पर। उसने भालू से पूछा, कहाँ जा रहे हो भैया? लेकिन उत्तर में बंदर ने बस धप टप धप टप धप टप ही सुना। तो धप किसकी आवाज़ आ रही थी? भालू के चलने की। और टप आवाज़ आ रही थी आलू के गिरने की। तो जब बंदर ने पूछा कहाँ जा रहे हो, तो बंदर ने सिर्फ धप टप धप टप ही सुना। उसने पेड़ से नीचे देखा, रास्ते में आलू पड़े हुए थे। यह देखकर बंदर मन ही मन बोला, भालू चाहे ना बताए पर मैं पता लगा सकता हूँ। वह खुश होकर पेड़ से नीचे उतरा। अब भालू ने तो सुना नहीं, लेकिन बंदर ने कहा, भालू भले ही मुझे ना बताए लेकिन मुझे तो पता चल ही जाएगा। तो वो पेड़ से नीचे उतरा और आगे की कहानी आप बताएंगे। ये कहानी लिखी है चंदन यादव जी ने। चलिए अब इसका देखते हैं अभ्यास। बातचीत के लिए पहला प्रश्न, बंदर ने कैसे पता लगाया होगा कि भालू कहाँ जा रहा है? भालू के बोरे से आलू टपक रहे थे, तो इससे बंदर ने पता लगाया होगा भालू कहाँ जा रहा है।
भालू ने बंदर को कोई उत्तर क्यों नहीं दिया होगा? क्योंकि भालू को धप टप की आवाज़ में कुछ सुनाई ही नहीं दिया होगा। तीसरा है, यदि रास्ते में पानी होता तब धप की जगह क्या आवाज़ आती? फिर आवाज़ आती छप छप। अगर बोरे में छेद नहीं होता तो कहानी में आगे क्या होता? अपनी कहानी सुनाइए। तो अगर उसमें छेद ही नहीं होता तो आगे की कहानी आप अपने आप बनाएँगे और अपने दोस्तों को सुनाएँगे। अब है आवाज़ें तरह तरह की। हमें हमारे आसपास कई तरह की आवाज़ें सुनाई देती है, जैसे घंटी बजने पर टन टन, बादल गरजने पर घड़ घड़, पानी टपकने पर टप टप। तो नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं, आपको बताना है उनकी आवाज़ें कैसी होती हैं। पहला है पानी में चलना। पानी में चलने की आवाज़ होती है छप छप। सूखे पत्तों पर चलना सर सर। गुब्बारा फूटना फटाक। बर्तनों का गिरना धड़ाम। बारिश की बूंदों का गिरना टिप टिप। और माँ का पुकारना, आपकी माँ आपको कैसे पुकारती है वो आप बताएँगे। अगले पेज पर सही उत्तर चुनकर लिखिए। पहला है, बंदर कौन से पेड़ पर बैठा था? बताइए, पीपल या बेर? पीपल। तो यहाँ आएगा पीपल। दूसरा है, भालू कहाँ जा रहा था? नानी के घर या दादी के घर? नानी के घर। तीसरा है, भालू ने बोरे में क्या रखा था? आलू या मूली? आलू। तो आप यहाँ पर आलू फिल करेंगे। अब है नीचे दिए गए चित्रों को वाक्यों के साथ जोड़िए। पहला देखिए, भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिए। पीपल के पेड़ पर बंदर बैठा था। रास्ते में आलू पड़े हुए थे। तो आप इनको मैच करेंगे। अब है शब्दों का खेल। ब से शुरू होने वाले शब्दों को पहचानिए, अनुमान लगाकर पढ़िए और लिखिए। तो ब किस किस में आता है वो हम देखेंगे। ये है जलेबी, तो इसमें ब आता है, ये रहा ब। डमरू, इसमें ब नहीं आता है। तारा, इसमें भी नहीं आता है। बस्ता, इसमें ब आता है। तो इनको आप पढ़ेंगे और लिखेंगे। उसके बाद है नीचे दिए गए चित्रों के नाम सुनिए। तो ये है उल्लू, कुर्ता, सुराही, ऊन, फूल, सूरज। तो इन नामों की पहली ध्वनि में क्या अंतर है? जो पहली साउंड आई उसमें क्या अंतर है? पहली लाइन में देखिए, उल्लू, कुर्ता, सुराही। तो इसमें जो ऊ की आवाज़ आ रही है वो बहुत छोटी आ रही है, जैसे उल्लू, कुर्ता, सुराही। तो यहाँ पर छोटा ऊ लिखा हुआ है, इसमें छोटे ऊ की मात्रा लगी है और सुराही में भी छोटे ऊ की मात्रा लगी है और छोटे ऊ की साउंड छोटी होती है। अब दूसरी लाइन में देखिए, ऊन, फूल, सूरज। तो इसमें लिखा है बड़ा ऊ, ये बड़ी साउंड देता है फूल। ये जो फ के नीचे लगी है, ये बड़े ऊ की मात्रा है। सूरज के नीचे भी बड़े ऊ की मात्रा है और इनकी साउंड होती है लंबी। छोटे ऊ की साउंड होती है छोटी, बड़े ऊ की साउंड होती है लंबी। तो यही अंतर है दोनों में। अब नीचे दिए गए चित्रों के नाम बताइए और लिखिए। ये कौन है? भालू। यहाँ आप लिखेंगे ये सड़क, ये टमाटर और ये सूरज। अब देखिए भालू शब्द में भा और लू दो अक्षर को मिला के बनाया है। अगर हम भा की जगह पे कुछ और बनाएंगे तो क्या क्या बनेगा, चलिए बनाते हैं। का लू कालू, ला लू लालू, ता लू तालू, बा लू बालू, शा लू शालू। तो हम ऐसे शब्द बनाएंगे और लिखेंगे। अब सबसे बड़े पत्ते में हरा रंग भरिए। बताइए सबसे बड़ा पत्ता कौन सा है? तीसरे वाला। वेरी गुड। तो इसमें आप हरा रंग भरेंगे क्योंकि पत्ते का रंग कैसा होता है? हरा, ग्रीन। तो ये था हमारा पाठ। मिलते हैं अगले पाठ में, तब तक स्वस्थ रहिए, सीखते रहिए।